नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। jodhpur Loksabha seat अब की बार सबसे हॉट सीटों में से मानी जा रही है, क्योंकि एक तरफ बीजेपी के लिए कद्दावर नेता केंद्रीय मंत्री gajendra singh shekhawat होंगे तो दूसरी तरफ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत। यहाँ कड़ी टक्कर देखने को मिल सकती है। जी हाँ, वैभव गहलोत को उनके पिता अशोक गहलोत का अनुभव काम आ सकता है, लेकिन गहलोत के बेटे वैभव गहलोत पर भाजपा के नेता वंशवाद पर घेरने की पूरी तैयारी में जुट गए हैं। और आपको बता दें, राहुल गांधी यानी कि गांधी परिवार पर भी पहले वंशवाद का आरोप लगता रहा है। बीजेपी ने वंशवाद पर कांग्रेस को जमकर घेरा है। इस बार भी बीजेपी कोई कसर छोड़ने वाली नहीं है। jodhpur में मोदी लहर अभी भी कम नहीं हुई है और jodhpur के लोगों की माने तो यहाँ मुकाबला कड़ा हो सकता है। फिर भी बात करें jodhpur में किसका पलड़ा भारी है तो वैभव गहलोत के लिए मुख्यमंत्री गहलोत खुद चुनाव प्रचार कर सकते हैं। वहीं gajendra singh shekhawat को मोदी लहर का फायदा मिल सकता है। मोदी लहर अभी भी कम नहीं हुई है राजस्थान में, तो इसका फायदा है वो पूरा का पूरा फायदा शेखावत को मिल सकता है। लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है वो भी पूरा जोर लगाएंगे कि वैभव गहलोत यहाँ से चुनाव जीते, क्योंकि ये वैभव गहलोत की एक राजनीति में शुरुआत है। अगर शुरुआत में वैभव गहलोत डगमगा गए तो आगे का रास्ता बहुत कठिन है। वैसे बात करें तो लोकसभा चुनाव में jodhpur Loksabha seat BJP के लिए यहाँ मजबूत स्थिति मानी जाती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। तमाम न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।